नमस्कार, CNEWS BHARAT में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ रचा सिंह। इसे विडंबना ही कहा जाएगा कि हमारे देश में महिलाओं का शारीरिक एवं मानसिक उत्पीड़न लगातार जारी है। जब तक कोई गंभीर और जघन्य हिंसक घटना ना हो जाए जिसमें किसी पीड़िता की मौत या बुरी तरीके से वो घायल ना हो जाए, तब तक लोगों का ध्यान उस घटना की ओर नहीं जाता है। एक बात और खास है, इस तरह की अमानवीय घटनाओं के मामले में राजनीतिक फायदे के लिए आरोप प्रत्यारोप का सिलसिला हमेशा जारी रहता है। आरोपियों को बचाने के लिए किसी तरह से मामले को लटकाने की कोशिश की जाती है। इसका परिणाम ये होता है कि मौके पर सबूत गायब हो जाते हैं और मामला कमजोर पड़ जाता है। आखिर हमारे समाज में हिंसा की इतनी अधिक भावना आई कहां से? ऐसा क्यों है कि एक छोटी बच्ची से लेकर बुजुर्ग महिला तक के साथ इस प्रकार की दरिंदगी की जा रही है, उसका rape किया जा रहा है, यहां तक कि उसकी निर्मम हत्या भी की जा रही है। इसका कारण यह है, हमारा समाज पितृ प्रधान बन गया है। मतलब इसमें पुरुष जो चाहते हैं वही होता है। कामकाजी महिलाओं के बारे में हमारे समाज में यही समझा जाता है कि वे दो चार वर्ष काम करने के बाद शादी करके घर पर बैठ जाएंगी। देखा जाए तो वास्तव में महिलाओं का शोषण यहीं से घर से शुरू होता है। पढ़ाई लिखाई, अधिक स्वतंत्रता तो दूर की बात है, अपने शरीर, समय और विरासत पर भी कोई अधिकार समाज उसे नहीं देना चाहता है। इस तरह के हालात में उचित रूप से ये पूछा जा सकता है कि इस समय कोलकाता के सरकारी कॉलेज में बलात्कार की शिकार डॉक्टर युवती के पक्ष में प्रदर्शन करने वाले पुरुष और महिलाओं के साथ ममता बनर्जी प्रदर्शन क्यों कर रही हैं? सरकार भी उनकी, पुलिस भी उनकी, तो फिर कार्रवाई क्यों नहीं हो रही? प्रश्न ये भी है कि महिलाओं के विरुद्ध अपराधों के मामले में पुलिस क्यों हमेशा लाचार हो जाती है? इतनी बड़ी घटना के बाद सबूत मिटाने के लिए इतनी बड़ी संख्या में भीड़ हमला करने आ जाती है और उसे रोकने के लिए पुलिस ने कोई इंतजाम तक नहीं किया था। हर बार जब भी बलात्कार का कोई केस होता है तो उसकी थोड़ी बहुत चर्चा मीडिया में आती है, परंतु अंत में मीडिया वाले तथा अन्य सभी चले जाते हैं और केवल न्याय के लिए तरस रही पीड़िता और उसके परिवार वाले अकेले रह जाते हैं। उल्टा पीड़िता पर भी सवाल उठाए जाते हैं कि वो देर से घर से निकली होगी, उसने कपड़े नहीं ठीक से पहने होंगे, वो ऐसी जगह क्यों सो रही थी, जैसे कि कोलकाता के अस्पताल बलात्कार कांड में हुआ। ऐसे हालात में लोग महिलाओं को सम्मान देना कहां से सीख पाएंगे? कामकाजी तथा अन्य महिलाओं के मामले में हमारे कानून पहले भी अच्छे थे और नए कानूनों को और भी कठोर बना दिया गया है, लेकिन उन्हें लागू करने के लिए उसी तरह के लोगों की भी जरूरत है।
जैसा कि कोलकाता बलात्कार और हत्या केस में सामने आया है, जहां मामले को शुरू से ही दबाने की कोशिश की जा रही थी। जैसा कि हाल ही के दिनों में मणिपुर, उत्तर प्रदेश और कर्नाटक में पूर्व प्रधानमंत्री देवगौड़ा के पोते प्रज्वल रेवन्ना द्वारा महिलाओं के उत्पीड़न के मामले में हमने देखा। अगर कुल मिलाकर देखा जाए तो यही कहा जा सकता है कि हमारा सिस्टम ही सबूत नष्ट करने के मामले को दबाकर या लटकाकर वास्तविकता पर पर्दा डालने की कोशिश करता है, क्योंकि हमारी मानसिकता ही ऐसी बन चुकी है जिसमें हम महिलाओं को समानता का अधिकार नहीं देना चाहते हैं। यही कारण है कि दिन पर दिन देश में महिलाओं पर अत्याचार और rape की घटनाएं बढ़ती जा रही हैं। ऐसे में जरूरत है कि महिलाओं को भी समान अधिकार और सम्मान दिया जाए और ये जिम्मेदारी आपकी और हमारी, हम सब की है। खैर, आपको हमारी दी गई जानकारी ये कैसे लगी हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। फिलहाल के लिए इस खास रिपोर्ट में बस इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों की जानकारी के लिए आप देखते रहिए CNEWS Bharat, हर खबर आपके साथ, आपके हाथ।